कश्मीर बिच सरकार खलाव मुझ खुलन दी मुकंबल मनाई है ते हुन इस दा खम्याजा एक मेला पत्रकार उनुप उतना प्या है मौसरत जहरा नामी मेला पत्रकार खलाव पर उसने मामडा दर्ज कीता है आते हो भी सक्त कनून युए पीर तहत असल बिच इस मेला पत्रकार उपर इल्जाम है कि उसने प्रकाव पोश्ट जर्य कश्मीरी नौजवाना नुप पारत खलाब हत्यारबंद बगावत देली उकसाया पोलिस जी दलील है कि उन्हों कई लोग का जर्य शिकायत मिली कि मौसरत जहरा अजहियां पोश्ट पा रही है जिसनल कश्मीरी नौजवान गुम्रा हो रहे हैं अधे गैर क्नूनी गतीविदियां वाल उन्हों दा चुका हो सकता है असल बिच मौसरत जहरा पिछले कई साला तो बता और फ्रीलांस फोटो जर्नलिस्ट काम कर रही है वो पात समेथ कई कमांतरी मीडिया अधारे नाड काम कर चुकी है अपने चार साला दे करियर विच उसने आम कश्मीरियां ते हिंसा दे असर नो वखाउन दी कोशिश कीती है 5 अगस्ट 2019 नू पार्त सरकार दी 370 तहत कश्मीर नू मिलनवाला वशेश सूबे रा दर्जा खतम कर देता गया सी अधे पूरे सूबे नो लॉकडाउन कर देता गया सी मौसरत जहरा ने इस दोराण जो रिपोर्टा कीती हैं उनना दी काफी तारीफ होई सी मौसरत ने कश्मीरी सेंटरल यूनिवरस्टी तो पत्रकारी विच मास्टर डिगरी कीती है इस दोलावा मौसरत दी रिपोर्टिंग अर्ज जीरा टी आटी वर्ड वशिंग्टन पोस्ट अल अरेबिया विच भी आ चुकी है उस दे फोटो लेक कुमांत्री अकादमिक जनरल वरगे डव्यू एसक्यू फेमिनिस्ट प्रेस सेज आद्वी शामल हो चुके हैं मौसरत दे ब्रुकलिन विच भी उस दिया तस्वीरा नो वखाया गया है जा कुइंट अते कारवा मैकजिन वरगे पार्ती मीडिया अदारे लई वियो कम कर चुकी है पर पोलिस दे ब्यान विच उनना नो एक फेस्बुक यूजर दे ताउरते पेश कीता गया है मौसरत ने अपनी सफाई दिया कहा कि उनने कशमीरी आउरतां विच तनास बंधी एक रिपोर्ट दे सिंसले विच गांदरबर जिले दी एक आउरता इंट्रिवु कीता सी मौसरत मताबक उस औरत ने उसनु दस्या के 20 साल पेला उस देपती नो एक कतित फरजी मुकाबले विच मार देता गया मौसरत दा कहने कि उसने इस रिपोर्ट से बंधी कुछ तस्वीरा पोश्ट कीतिया सा मौसरत नो सिरी नगर स्थ साइबर पुलस स्टेशन ने तलब कीता सी जिस्तो बाद स्तानक पतरकारा ने सूचना विपागदी अधिकारी शेहरस अजगर नारसम पर कीता मौसरत केंदी है कि शेहरस जी मैंनू दस्या की इस मामले दा हल हो चुका है पर मैंनू हुन क्या गया है कि SSP साब ने तलब कीता है इसलि मैंनू मंगलवार नो उथे जना पवेगा है वो एक इंटरनेशनल और्गनाजेशन में पब्लिश हो चुकी है तो उस पे एक वाटर मार्क भी हैं गैटी इमेज का तो जो उस पे मैंने वो कैप्शिन वगरा लिखा था वो वहां पे बैनर पे भी लिखा था बस मुझे एक डर था कि मैं अपनी फैमिली को कैसे बता हूं इसके बारे में तो उनको अभी यह नहीं पता है कि वाट इस यू एपी ए उनको यू एपी ए के बारे में नहीं पता है उनको बस इतना पता है कि मुझ पे एक एफ आयार दरज हुआ है तो बस मुझे इतना ख़द्शा है कि अपनी फैमिली को मैं क्या बताऊं आगे जाके के मलब अगर खुदाना खास्ता मैं डीटेन हो जाती हूँ तो मैं अपनी फैमिली से नहीं मिल पाऊंगी जो भी मेरा फ्यूचर है वो खतम हो जाएगा पड़स ने मौसरत खलाब मुकदमे दी पोस्टी कारदी होई एक ब्यान जारी कीता है उस ब्यान बिच पड़स ने जनतानों चतामनी दिती है के सोशल नेटवर्किंग साइटां ते देश वरोधी पोस्ट करन तो प्रहेज करन अधे अजेहा करन बाले अखलाप सक्ती नाल ने जठाजावेगा अधे अधारिया तर्क है के एक कनून व्यक्ति दी अज़ादी दे अधकार दी उलंगना करदा है क्योंकि ए सरकार नू व्यापक शक्तियां दिनदा है कनून दी दरवर्तों दी समरथा ते रोशनी पाउंदे होई दा हिंदू ने इसनू व्यक्ति दे सन्मान करियर अधे जीवका लई ना पूरा होन वाले नकसान दे रूप चवर्नन करदे होई स्चेत कीता है दोजे पासे अंग्रेजी खबार दा हिंदू दे पत्तरकार आशिक पीर जादा नू एत्वा राध शिरी नगरतो 60 किलोमेटर दूर अनन्तनाग पोलिस स्टेशन विज तलब कीता गया आशिक केंदे हन कि उन्हाने शोपिया जिले दे एक अजहे जोड़ी दी कहानी रिपोर्ट कीती सी जिनना दैक मुंडा मुट पेड़ विच मार्या गया सी आशिक खलाब कोई मुकदमर दर्ज नहीं कीता गया पर अनन्तनाग पोलिस स्टेशन बुढाये जाननों आशिक एक सजारे तारते देख दे हन कश्मीर विच पत्तरकार नों पोलिस थने बलाया जाना आम गल है चो पिछले कई साला तो जारी है पर मौसरत जहरा ते युए पीए लगाया जाना आपने आव बिच इस तरह दा पहला मामला है इस करून विच पिछले साल पार संसद विच सोध होई सी इस करून तहत कश्मीर का टेविच मनुख्य अदकार दे कई वरकरा नों गरिफतार कीता गया है कश्मीरी प्रेस कलब दे परदान मौजब मुहम्मद कैन दे हन कि कश्मीर विच उन जबी काम करना खतरनाक है करते हैं